हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और आसान बर्फ़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसमें ना तो हम मावा डालेंगे, ना दूध और ना ही मिल्क पाउडर, और हम इसे बनाएंगे घर की ही सिर्फ तीन चीज़ों से। ये बर्फ़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और इसे बनाना तो बेहद आसान है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे, इसमें एक कप घी डाल देंगे और जैसे ही घी हल्का सा गर्म हो गया हम इसमें दो कप मैदा डाल देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर ज़्यादा क्वांटिटी में बर्फ़ी बनाई है, अगर आप कम क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो आप सभी चीज़ों की मात्रा या क्वांटिटी आधी कर लीजिए, यानी जस्ट हाफ ले लीजिए। और ये देखिए अच्छे से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और भून लेंगे और तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं जब ये देखिए जो ये मिक्सचर है हल्का सा फ्रॉथी हो गया, यानी हल्का सा ये आपको फूला फूला सा दिखाई देगा इस तरीके से। तो बस हम इसे अभी भी थोड़ी देर के लिए और भून लेंगे। हमें इसे तब तक भून लेना है जब तक ये मिक्सचर बिल्कुल स्मूथ सा और एकदम बढ़िया सा पेस्ट की तरह नहीं हो जाता है। इस तरह से भूनने से एक तो इसमें मैदे का बिल्कुल भी फ्लेवर या टेस्ट नहीं आता है, साथ ही बर्फ़ी का कलर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी काफ़ी बढ़ जाता है। तो बस हम इसलिए इसे लगातार इस तरीके से भून रहे हैं। और ये देखिए तकरीबन पंद्रह मिनट हो चुके हैं, ये मैदा अच्छे से इसमें भुन गया है। तो बस यहाँ पर हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस मिक्सचर को हम इस बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। आप चाहें तो इसी कढ़ाई में ही छोड़ सकते हैं, लेकिन बीच-बीच में आप इसे चलाते रहें ताकि इसमें ज़्यादा डार्क कलर ना आ जाए। तो इसलिए मैं सेफ साइड लेकर के इसे इस मिक्सिंग बोल में डाल दूंगी इस तरीके से। और ये मिक्सचर अभी जो काफ़ी गर्म है तो मैं इसलिए इसे पहले थोड़ा सा ठंडा होने दूंगी, पूरा ठंडा नहीं होने देंगे, हल्का जब गुनगुना हो तभी हम इसमें चीनी डालेंगे या पाउडर शुगर डालेंगे। और जब तक ये मिक्सचर यहाँ पर ठंडा हो रहा है तब तक मैंने यहाँ पर एक ग्राइंडर जार ले लिया है, इसमें डेढ़ कप चीनी डाल देंगे। वैसे चीनी इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, पर मैंने इसमें डेढ़ कप डाली है और ये बिल्कुल परफेक्ट है। और साथ ही इसमें तीन हरी इलायची डाल देंगे और इन्हें अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए हमने इसका एकदम फाइन पाउडर बना लिया है। यहाँ पर आप अच्छे से ध्यान रखें कि इसका आपको फाइन पाउडर बनाना है, बिल्कुल इसमें कोई भी चीनी के दाने ना हो, नहीं तो वो दांतों में लगते हैं तो उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। और यहाँ पर देखिए जब ये मिक्सचर जब हल्का गुनगुना रह चुका है तो बस अब मैं इसमें यहाँ पर ये पाउडर शुगर डाल दूँगी। पहले हमने आधी डाली है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जब आप इसे हल्के गुनगुने में मिलाते हैं तो चीनी भी मेल्ट होकर के अपना पानी छोड़ती है, तो ये जो मिक्सचर है आपको हल्का सा लिक्विड ही लग सकता है। और ये देखिए जो मिक्सचर है हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये मिक्सचर देखिए हल्का सा सॉफ्ट हो चुका है। तो बस अब मैंने यहाँ पर ये बर्फ़ी सेट करने के लिए ट्रे ले ली है। आप चाहें तो घर की किसी प्लेट या फिर स्टील की ट्रे में भी इसे सेट कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा देसी घी डाल देंगे और इसे चारों तरफ इस तरीके से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और अब ये बर्फ़ी वाला सारा मिक्सचर हम इसके ऊपर डाल देंगे और स्पैचुला से हम इसे बिल्कुल इस तरीके से इवन कर देंगे ऊपर से।
ये देखिए, इस तरीके से हमने इसे अच्छे से इवन कर दिया है। आप चाहें तो इसे चांदी के वर्क या फिर पिस्ता से भी गार्निश कर सकते हैं, पर मैं इसे आज प्लेन ही बनाने वाली हूँ। अब आप इसे चाहें तो आधे घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर छोड़ दीजिए या फिर आप इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में भी सेट कर सकते हैं। और ये देखिए, जब मैंने इसे फ्रिज में पाँच से दस मिनट अच्छे से सेट कर दिया है और इसके ऊपर मैंने ये थोड़े से निशान भी लगा दिए हैं ताकि हमें काटने में इसे आसानी रहेगी। और अब हम इस बर्फ़ी को इस तरीके से पीसेस में काट लेंगे। मैंने इसे फ्रिज में रखा था तो ये ज़्यादा अच्छे से सेट हो गई है। हमने इसे पीसेस में कट कर लिया है और जैसे मैं थोड़े से बड़े पीसेस में कट कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं। और ये देखिए, आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना बढ़िया और कितना परफेक्ट आया है। घर की ही सिर्फ तीन चीज़ों से आप इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी बनती है ये। मतलब आप इसे बना करके पंद्रह से बीस दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने तो इसे बना लिया है, आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए।